हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा laravel course से रिलेटेड 55 tutorial है और लारावेल के इस वीडियो कोर्स में आप सीखने वाले हैं middleware. देखिए जो ये middleware है इसका रिलेशन हमारी पिछली वीडियो से है जिसका नाम था ऑथेंटिकेशन। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले मैं आपसे कहूंगा कि आप पहले वो वीडियो देखिए, तभी आपको ये वीडियो ईजिली समझ में आएगी। तो ये पहले समझते हैं कि middleware क्या है। देखिए अब तक की हमने जितनी भी पिछली वीडियोस देखी है वहां पर हमने देखा कि अगर हमारी वेबसाइट का कोई भी यूजर है और वो हमारी वेबसाइट के किसी पेज को असेस करना चाहता है तो उसके लिए सबसे पहले वो ब्राउजर में जाकर अपनी एचटीटीपी रिक्वेस्ट देता है और ये जो रिक्वेस्ट होती है ये सीधा जाती है हमारे कंट्रोलर के पास और कंट्रोलर उस राउट से रिलेटेड जोन सी भी व्यू की फाइल है उसको यूजर को एज ए रिस्पॉन्स सेंड करता है। अब हम क्या करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि यूजर जब भी कोई रिक्वेस्ट हमारी वेबसाइट पे कंट्रोलर को दे रहा है तो उससे पहले उस पर कुछ चेक हो, मतलब कि कोई कंडीशन हम चेक करना चाहते हैं। अगर वो कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाती है तभी हम चाहते हैं कि हमारी वेबसाइट का जो कंट्रोलर है वो उस राउट से रिलेटेड जोन सी भी व्यू फाइल है वो यूजर को सेंड करे। अब ये कंडीशंस कैसी हो सकती हैं? मान लीजिए हम चाहते हैं कि हमारी जो वेबसाइट का यूजर है वो एक ऑथेंटिकेटेड यूजर हो, मतलब कि उसने प्रॉपर लॉगिन कर रखा हो हमारी वेबसाइट पे, तभी वो पर्टिकुलर इस पेज को असेस कर सके जिसकी वो रिक्वेस्ट कर रहा है। या फिर हम चाहते हैं कि वो यूजर जो है ऑथेंटिकेटेड तो हो मगर साथ में वो एडमिनिस्ट्रेटर भी हो, मतलब कि हम किसी स्पेशल पेज को सिर्फ एडमिन यूजर को ही दिखाना चाहते हैं। या फिर हम ऐसा चाहते हैं कि यूजर की जो एज है वो एक वैलिड एज हो, मतलब कि जैसे हम कई बार वेबसाइट में देखते हैं कि यूजर की एज मिनिमम 18 ईयर होनी चाहिए या 21 होनी चाहिए, तभी वो उस वेबसाइट के पर्टिकुलर एक पेज को देख सकता है। या फिर हम इस चेक की जगह पे कोई इंफॉर्मेशन सेव करवाना चाहते हैं, मतलब कि जैसे कि हम अपनी वेबसाइट की लॉग इंफॉर्मेशन सेव करवाना चाहते हैं। लॉग इंफॉर्मेशन से मेरा मतलब क्या है, जैसे कि हम चाहते हैं कि हमारी वेबसाइट का जो यूजर है किस किस पेज को असेस करता है ये हम देखना चाहते हैं, तो उसकी इंफॉर्मेशन वो किस किस पेज पे जा रहा है ये सब हम ट्रैक करके उसकी एक लॉग इंफॉर्मेशन सेव करते हैं। ये भी सब हम आगे आने वाली वीडियोस में देखेंगे कि ये सब कैसे करते हैं लॉग इंफॉर्मेशन सेव। या फिर ऐसा हो सकता है कि हम अपनी वेबसाइट को कुछ देर के लिए बंद करना चाहते हैं, तो हम चाहते हैं कि हमारी वेबसाइट का कोई भी यूजर किसी पेज को भी असेस ना कर सके। अगर वो किसी पेज को असेस करने की कोशिश कर रहा है तो पेज ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट हो जाए मेंटेनेंस मोड वाले पेज की तरफ, मतलब कि जहां पर उसे पता लग जाए कि वेबसाइट जो है थोड़ी देर के लिए बंद है। ये इसके अलावा बहुत सारी और भी कंडीशंस हो सकती हैं। तो जो हम इस रिक्वेस्ट पे, यहाँ पर जो हमारी एचटीटीपी रिक्वेस्ट है यूजर की, उस पर जब भी हम कोई कंडीशन लगाते हैं उसी को हम बोलते हैं middleware. Middleware जो होते हैं वो जरूरी नहीं है कि आप इस तरह की एचटीटीपी रिक्वेस्ट जो हमारे वेब में चलती है सिर्फ उसी पे चलेगा। ये दो चीजों पर चलती है, एक प्रॉपर वेब पे और दूसरी एपीआई रिक्वेस्ट पे। तो आइए अब इसके बाद समझते हैं कि middleware कितने तरीके का होता है। देखिए जो middleware है वो यहाँ पर लारावेल में तीन टाइप्स के होते हैं। सबसे पहला जो middleware है उसका नाम होता है Route Middleware.
जब भी हम पर्टिकुलर किसी एक पेज पे रिस्ट्रिक्शन लगाना चाहते हैं तो उसके लिए हम उसके राउट पे जाकर middleware पास करते हैं, उसी को हम कहते हैं राउट middleware. इसके बाद आता है हमारे पास Middleware Groups. अगर हम बहुत सारी कंडीशंस अलग अलग middleware मतलब अलग अलग कंडीशंस का एक ग्रुप बनाकर किसी एक राउट पे लगाना चाहते हैं, उसी को हम कहते हैं Middleware Groups. और इसके बाद लास्ट आता है हमारे पास Global Middleware. Global middleware से मेरा मतलब है अगर हम अपनी किसी भी वेब पेज पे जितने भी हमारी वेबसाइट के पेजेस हैं उन सब पर रिस्ट्रिक्शन लगाना चाहते हैं, मतलब कि उन सब पर एक चेक लगाना चाहते हैं, एक कंडीशनल चेक, तब हम Global Middleware यूज करते हैं। इसके लिए हम पर्टिकुलर किसी एक राउट को जाके middleware पास नहीं करते हैं, ये ऑटोमेटिकली सारे वेबसाइट के जितने भी राउट्स हैं उन सब पर ऑटोमेटिकली इंप्लीमेंट हो जाता है। देखिए जो ये तीनों मिडलवेयर्स हैं इनमें जो middleware बनाने का तरीका होता है वो बिल्कुल सेम होता है, उसमें कुछ भी डिफरेंस नहीं होता, सिर्फ इनको यूज करने के टाइम पे ही ये डिफरेंट हो जाते हैं। तो आइए पहले समझते हैं कि middleware बनाते कैसे हैं। तो देखिए जब भी हम middleware बनाना चाहते हैं तो हमारा पहला स्टेप रहेगा, उसके लिए हम पीएचपी की एक आर्टिसन कमांड चलाएंगे, PHP artisan make middleware, और उसके बाद यहाँ पर हम अपने middleware का एक नेम दे देते हैं। आप किसी भी नाम का यहाँ पर middleware बना सकते हैं, बस उसमें स्पेस नहीं होनी चाहिए। अब ये कमांड करेगी क्या? ये कमांड बेसिकली एक फोल्डर क्रिएट करती है और उसके अंदर एक middleware की फाइल भी बना देगी, कुछ इस तरह से। देखिए हमारा एक ऐप फोल्डर होता है, उसके अंदर एक एचटीटीपी फोल्डर होगा, उसके अंदर इस नाम का एक फोल्डर नहीं होता है पहले से जिसका नाम है middleware. ये अपने आप से इस नाम का एक फोल्डर क्रिएट कर देती है और उसके अंदर ये हमारी फाइल भी बना देगी जिस नाम का हमने middleware क्रिएट किया है, वैलिड यूजर डॉट पीएचपी। देखिए अगर आप लारावेल से पहले वाले वर्जन देखेंगे तो वहां पर ये फोल्डर जो था middleware वो पहले से ही एग्जिस्ट करता है, मगर laravel 11 में ये फोल्डर दिखता नहीं है। ये सिर्फ तभी दिखेगा अगर आप ये वाली कमांड रन करेंगे। अब ये फाइल जब बन गई है तो ये अंदर से दिखती कैसे? कुछ इस तरह से। ये देखिए इसके अंदर हमारे को दो क्लासेस का यूज करना होता है। ये क्लासेस जो हैं ये हमें खुद से नहीं डालनी होती हैं, ये अपने आप ही इंक्लूडेड होती हैं। एक होती है रिक्वेस्ट क्लास और एक होती है रिस्पॉन्स क्लास। मतलब कि ये फाइल जो है ये यूजर की रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेगी और लास्ट में ये एक रिस्पॉन्स सेंड करेगी। रिक्वेस्ट क्या ये एक्सेप्ट करती है, जो भी हमारी वेबसाइट का यूजर है वो जिस पेज को भी असेस करना चाहते हैं वो ही जो पेज का यूआरएल होगा वो ही ये एज ए रिक्वेस्ट हैंडल करेगी। इसके अंदर देखिए हमारे पास बनी बनाई हमारे को एक क्लास भी मिलेगी जिस नाम का भी हमने middleware बनाया होगा, तो हमारे केस में है वैलिड यूजर। और इसके अंदर हमारे को एक इनबिल्ट फंक्शन भी मिलता है जिसको हम कहते हैं हैंडल फंक्शन। ये जो हैंडल फंक्शन होता है ये बेसिकली यूजर की सारी रिक्वेस्ट को हैंडल करता है। देखिए यहाँ पर एज ए पैरामीटर ये यूजर की रिक्वेस्ट ले रहा है और लास्ट में आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ रिस्पॉन्स, मतलब कि इस फंक्शन की जो डाटा टाइप है ये वैल्यू रिटर्न करने वाला वो होगा रिस्पॉन्स। और रिस्पॉन्स में भी ये एक यूआरएल ही रिटर्न करता है कि जिस पेज पर यूजर को भेजना है। अब इस फंक्शन के अंदर आकर ही आप अपनी कंडीशन को पास करते हैं कि आप इस middleware के अंदर काम क्या करना चाहते हैं। तो देखिए जैसे कि हमने अपनी पिछली वीडियो में देखा था कि हम यूजर को लॉगिन और लॉगआउट करवाते हैं, तब वहां पर हम ऑथेंटिकेशन चेक करते हैं।
तो वही सेम ऑथेंटिकेशन चेक हम इस middleware के अंदर पास कर रहे हैं। तो यही है हमारा सेकंड स्टेप। ये देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया, मैंने इफ कंडीशन का यूज किया और यहाँ पर मैंने चेक लगाया आउथ क्लास के ऊपर चेक। ये हम पिछली वीडियो में देख चुके हैं कि हम इस चेक मेथड की हेल्प से ये चेक कर सकते हैं कि यूजर लॉगिन है कि नहीं। देखिए अगर यूजर लॉगिन है तो हम यहाँ पर रिटर्न कर देंगे नेक्स्ट। अब जो नेक्स्ट है ये एक मेथड है जिसके अंदर हम यूजर की रिक्वेस्ट को पास कर देते हैं, मतलब कि यूजर जिस पेज को भी असेस करना चाहता है वो उस पेज पे जा सकता है। और अगर ये ऑथेंटिकेशन फेल हो जाती है, मतलब कि तब वो आ जाएगा एल्स पार्ट में, और यहाँ पर हम उसे किसी भी पेज पे रिडायरेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर रिटर्न कर रहे हैं उसे लॉगिन पेज पे कि दोबारा से लॉगिन करो। तो बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर अगर आप एज पे कोई वैलिडेशन लगाना चाहते हैं या कोई और वैलिडेशन लगाना चाहते हैं, वो इसी हैंडल फंक्शन के अंदर ही पास करेंगे। बस आपको एक बात ध्यान रखनी है कि लास्ट में आपको उसे किसी न किसी यूआरएल पे रिटर्न करना है। अगर यूजर इस कंडीशन पे पास हो जाता है तब हम यहाँ पर नेक्स्ट मेथड यूज करेंगे, अगर वो पास नहीं कर पाता तो अब हम उसे अपने ही किसी पेज पर रिडायरेक्ट कर देंगे। तो ये होता है हमारा middleware बनाने का तरीका। तो यहाँ पे हमने middleware तो बना लिया है और मैंने जैसे आपको बताया कि इसको यूज करने के तीन तरीके हैं, तो आइए अब उनको देखते हैं। तो देखिए सबसे पहला जो तरीका है उसको हम कहते हैं राउट middleware, जिसके अंदर हम यहाँ पर क्या करते हैं, हमारी जहां पर भी राउट्स बनते हैं, जैसे कि आपको मालूम है राउट फोल्डर के अंदर हमारी एक फाइल होती है web.php, जिसके अंदर हम अपनी वेबसाइट के सारे राउट्स डिक्लेयर करते हैं। अब इसी फाइल के अंदर जाकर आपको अपने middleware का यूज करना है कुछ इस तरह से। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर अपनी middleware की जो फाइल है, जैसे हमारे केस में है वैलिड यूजर, उसको पूरा एज ए पाथ के साथ यहाँ पर इंक्लूड करना है। उसके बाद जैसे कि आप हमारी पिछली वीडियोस में देखते हैं कि हम राउट कैसे क्रिएट करते हैं, यहाँ पर मैं किसी पेज को असेस करना चाहता हूँ जिसका नाम है डैशबोर्ड, और ये यूआरएल जो है ये पर्टिकुलर एक कंट्रोलर फाइल जिसका नाम है यूजर कंट्रोलर, उसमें भी डैशबोर्ड नाम का एक मेथड है, उसको असेस करेगा। तो हम चाहते हैं कि इस मेथड को असेस करने से पहले जब भी यूजर इस राउट की रिक्वेस्ट हमारे को दे रहा है तो पहले हम उसको चेक करना चाहते हैं कि वो वैलिड यूजर है कि नहीं, मतलब कि वो लॉगिन है कि नहीं। तो उसके लिए हम इसी राउट के अंदर middleware को पास करेंगे कुछ इस तरह से। ये देखिए मैंने लास्ट में जाकर यहाँ पर middleware को यूज किया और इसके अंदर अपनी वैलिड यूजर क्लास जो है उसको एज ए पास कर दिया। देखिए जो ये वाला तरीका है ये laravel 11 में आया है। इससे पहले वाले तरीकों में इस तरह से क्लास को नहीं लिखना होता था, सिर्फ आपको यहाँ पर बताना होता फाइल का नाम, मगर अब आपको यहाँ पर पूरा लिखना है कॉलन कॉलन क्लास। तो अब यूजर कभी भी इस यूआरएल को असेस करने की अगर कोशिश करेगा तो सबसे पहले उसे middleware का जो हमारी कंडीशन है उसके थ्रू ही इस पेज को असेस कर सकता है, जो हमारा ये डैशबोर्ड नाम का मेथड है। तो ये होता है हमारा राउट middleware. Route middleware बनाने के और भी तरीके होते हैं जो अभी हम प्रैक्टिकल देखने वाले हैं। अब इसके बाद हम देखते हैं कि जो हमारा middleware की दूसरी टाइप है जिसको हम कहते हैं Middleware Groups, उसमें कैसे काम करते हैं। देखिए उसके लिए आपको यहाँ पर मल्टीपल मिडलवेयर्स का एक ग्रुप बनाना होता है। तो ग्रुप बनाने के लिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम एक स्पेशल फाइल को ओपन करेंगे।
जो हमारी बूटस्ट्रैप फोल्डर के अंदर होती है, जिसका नाम होता है app.php। और इसके अंदर हमारे को एक बना बनाया मेथड भी मिलता है विद middleware, जिसके अंदर बेसिकली एक फंक्शन होता है और यहाँ पर हम एक क्लास यूज कर रहे होते हैं middleware और उसका एक ऑब्जेक्ट भी बना होता है middleware. अब इसी ऑब्जेक्ट को यूज करके हम अपना एक ग्रुप बनाते हैं कुछ इस तरह से। देखिए हमने इस वेरिएबल को यूज किया middleware और यहाँ पर हम लारावेल का एक मेथड यूज करेंगे अपेंड टू ग्रुप, और इस मेथड के अंदर आकर हमें दो पैरामीटर लेने होते हैं। सबसे पहले हम एक ग्रुप का एक नेम देते हैं, जैसे कि हमने अपने केस में ले लिया ओके यूजर। आप कुछ भी नेम ले सकते हैं, बस नेम में स्पेस नहीं डालनी है आपको। उसके बाद सेकंड पैरामीटर में सबसे पहले आपको लेना है एक एरे। एरे क्यों? क्योंकि हम इसके अंदर मल्टीपल middleware को पास करने वाले हैं, कुछ इस तरह से। देखिए मैंने मान लीजिए दो अलग अलग middleware बनाए हैं, वैलिड यूजर और वैलिड एज। इसमें हम यूजर को चेक कर रहे हैं कि यूजर ऑथेंटिकेटेड है कि नहीं, और वैलिड एज नाम के middleware में हम चेक कर रहे हैं यूजर की जो एज है वो मिनिमम 18 ईयर्स होनी चाहिए, तभी वो पर्टिकुलर जिस पेज की रिक्वेस्ट कर रहा है वो उसको असेस कर सकता है। तो इस तरह से जब हम अपना middleware ग्रुप बना लेते हैं तब हम इसे अपने राउट के अंदर पास करेंगे। तो उसके लिए हम अपनी राउट की फाइल ओपन करेंगे web.php, और उसके अंदर जब भी हम अपना राउट बना रहे होंगे, जैसे हमने बनाया डैशबोर्ड, और इसके बाद हम लास्ट में जाकर अपना फंक्शन यूज कर लेंगे middleware, और उसके अंदर देखिए एरे की फॉर्म में हम यहाँ पर अपना जो ग्रुप का नाम दिया था ओके यूजर, उसको यहाँ पे पास कर देंगे। अब जब भी यूजर इस पेज की रिक्वेस्ट देगा तो उससे पहले उसको ये दोनों middleware की कंडीशंस को पास करना पड़ेगा। वो वैलिड यूजर भी होना चाहिए और उसकी एज भी वैलिड होनी चाहिए, तभी वो इस मेथड को असेस कर सकता है। इसके बाद हम देखते हैं अपना थर्ड middleware जो होता है Global Middleware. Global Middleware को हमें राउट्स के अंदर पास करने की कोई जरूरत नहीं होती है, क्योंकि इस केस में हम चाहते हैं कि जितनी भी हमारी वेबसाइट के राउट्स हैं, मतलब कि जितने भी यूआरएल्स हैं, उन सब पर हम कोई कंडीशन पास करना चाहते हैं या फिर हम उन पे लॉग की इंफॉर्मेशन सेव करना चाहते हैं। तो इस तरह के middleware को हम बनाते तो बिल्कुल सेम ही है जैसे कि हमने पहले देखा है, बस यहाँ पर यूज करने के टाइम पे हम अपनी स्पेशल फाइल को ओपन करेंगे जिसका नाम है बूटस्ट्रैप फोल्डर के अंदर, जिस फाइल का नाम होता है app.php, जिसके अंदर मैंने आपको बताया कि हमें एक इनबिल्ट फंक्शन मिलता है विद middleware. इसके अंदर जस्ट जाकर हमारे को एक लाइन का कोड लिखना है कुछ इस तरह से। सबसे पहले हम वेरिएबल का यूज करेंगे middleware, और यहाँ पे मेथड का नाम है अपेंड। अपेंड के अंदर हम यहाँ पर अपने middleware का नाम पास कर देंगे। अब यहाँ पर होगा क्या, जितने भी हमारी वेबसाइट के यूआरएल होंगे, जब भी हम यूजर उस पर्टिकुलर किसी एक यूआरएल को ओपन करने लगेगा तब हर बार ये वैलिड यूजर नाम की जो क्लास है ये अपने आप रन हो जाएगी और इसमें जो चेक लगा हुआ है वो ऑटोमेटिकली चेक कर लेगा कि यूजर ने इस पर्टिकुलर कंडीशन को पास किया कि नहीं। अगर पास किया होगा तब वो उस पेज को असेस कर सकता है। और बिल्कुल इसी तरह से अगर हम मल्टीपल मिडलवेयर्स को पास करना चाहते हैं अपने ग्लोबल इस मेथड के अंदर, तो हम अपेंड का यूज नहीं करेंगे, वहां पर हम यूज करेंगे यूज मेथड का। यहाँ पर हम लिखेंगे यूज और इसके अंदर एक एरे पास कर देंगे, क्योंकि हम इसके अंदर मल्टीपल कंडीशंस को चेक करना चाहते हैं कुछ इस तरह से। तो देखिए मैंने यहाँ पर दो middleware पास कर दिए, वैलिड यूजर और वैलिड एज। अब यूजर किसी भी हमारी वेबसाइट के पेज को अगर असेस करने की कोशिश करेगा तो ऑटोमेटिकली जो ये यूज मेथड है ये इन दोनों कंडीशंस को चेक करेगा। देखिए जो इस तरह का middleware होता है Global Middleware, इसका यूज काफी कम होता है, ज्यादातर यूज होता है Route Middleware का। तो ये अब शुरू करते हैं प्रैक्टिकल और देखते हैं कि इन तीनों middlewares को हम कैसे बना सकते हैं और यूज कैसे कर सकते हैं। देखिए इस वीडियो के अंदर जो हम डाटाबेस यूज करने वाले हैं वो वही सेम डाटाबेस है जिसको हम अपनी पिछली वीडियो में भी यूज कर चुके हैं, ऑथेंटिकेशन। तो डाटाबेस का नाम है यहाँ पे आउथ। तो यहाँ पर देखिए एक टेबल है जिसका नाम है यूजर्स। ये देखिए अब यहाँ पर मैंने कुछ चेंजेस किए हैं। यहाँ पर मैंने दो कॉलम्स और ऐड किए हैं, एक है एज और रोल। पिछली वीडियो में हम यहाँ पर देख रहे थे हमारे पास कई कॉलम थे, आईडी, नेम, ईमेल और पासवर्ड। इसमें जस्ट यहाँ पर दो कॉलम्स और आ गए हैं, एज और रोल। अब रोल में यहाँ पर अलग अलग रोल हैं यूजर के, एक रोल है यहाँ पर एडमिन और एक है रीडर। तो इसी डाटाबेस टेबल को हम यूज करने वाले हैं अपनी इस वीडियो में। तो पिछली वीडियो में हमने देखा जब हमने ये ऑथेंटिकेशन का प्रोजेक्ट बनाया था तो हमने यहाँ पर दो अलग अलग से पेजेस बनाए थे, एक रजिस्टर का पेज और एक लॉगिन का पेज। लॉगिन करने के बाद यूजर जो है डैशबोर्ड को देख सकता है और उसके अंदर एक इनर पेज को भी देख सकता है। तो इसी प्रोजेक्ट को हम आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। अब वहां पर हमने अलग अलग से चेक लगाए थे, यहाँ पर हम उन चेक्स को हटा के middleware का यूज करेंगे। तो ये अब चलते हैं अपने एडिटर में। तो देखिए मैं यहाँ पर आ गया अपने एडिटर में और देखिए मैंने अपना प्रोजेक्ट ओपन कर लिया जिसका नाम है ऑथेंटिकेशन। अब यहाँ पर जो पिछली वीडियो के अंदर हमने राउट क्रिएट किए थे मैं आपको एक बार चेक करा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर देखिए अलग अलग राउट्स हैं। ये होम पेज का राउट है, ये रजिस्टर वाले पेज का राउट है और रजिस्टर पेज को जब सेव करवाना है तो उसका राउट अलग है, रजिस्टर सेव, लॉगिन पेज का राउट, और लॉगिन को जब लॉगिन करवाना है यूजर को तो उसका राउट का नाम है लॉगिन मैच, और डैशबोर्ड का राउट है और डैशबोर्ड के अंदर एक इनर पेज है उसका भी हमने अलग से राउट बनाया हुआ, और लास्ट में राउट है लॉग आउट का। अब सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर मैं आपको एक बेसिक middleware क्रिएट करके दिखाता हूँ और उसको राउट पे इंप्लीमेंट कैसे करना है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर अपना टर्मिनल ओपन करूंगा और यहाँ पर अपनी आर्टिसन की कमांड लिखूंगा, PHP artisan make middleware, और middleware का एक नाम दे रहा हूं जैसे वैलिड यूजर। आप जिस भी नेम का middleware बनाना चाहते हैं खुद से बना सकते हैं। ये देखिए अभी आप यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पर हमारा जो ऐप फोल्डर है उसके अंदर एक एचटीटीपी फोल्डर है और यहाँ पर एक फोल्डर क्रिएट हो चुका है जिसका नाम है middleware और उसके अंदर ये फाइल भी आ चुकी है। ये देखिए मैं यहाँ पर ऐप फोल्डर के अंदर गया और यहाँ पर एचटीटीपी फोल्डर के अंदर यहाँ पर ये फोल्डर आ चुका है। ये फोल्डर पहले से नहीं होता laravel 11 में, ये हमारी कमांड के बाद ही आया है और इसके अंदर एक फाइल भी बन चुकी है जिसका नाम है वैलिड यूजर। ये देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसके अंदर दो क्लासेस पहले से इंक्लूड होती हैं, एक होती है रिक्वेस्ट क्लास और एक होती है रिस्पॉन्स क्लास। रिक्वेस्ट जो है ये यूजर की रिक्वेस्ट को हैंडल करती है और रिस्पॉन्स एज ए रिस्पॉन्स जो लास्ट में यूजर को ये फंक्शन सेंड करेगा वो रिस्पॉन्स होता है। ये देखिए इसके अंदर हमारी क्लास भी बनी हुई है।
और इसके अंदर हमारे को एक फंक्शन भी मिला है जिसका नाम है हैंडल, जो यूजर की रिक्वेस्ट को हैंडल करता है और लास्ट में एज ए रिस्पॉन्स सेंड करता है। तो देखिए यहाँ पर एक रिस्पॉन्स भी आ रहा है। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर सिंपल एक मैसेज को प्रिंट करके दिखाता हूँ और उसको एक पर्टिकुलर एक राउट पे इंप्लीमेंट भी करके दिखाता हूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ इको, और इको के अंदर आकर यहाँ पर मैं एक हेडिंग ले लेता हूँ और इसके अंदर एक मैसेज डाल देता हूँ। ये देखिए, we are now in valid user middleware. और यहाँ पर आकर एक बूटस्ट्रैप की क्लास भी लगा देता हूँ। जस्ट मैं यहाँ पर एक कलर की क्लास लगाना चाहता हूँ। ये देखिए टेक्स्ट प्राइमरी, और लास्ट में जाकर सेमी कॉलन भी लगा देता हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पर मेरा एक middleware रेडी हो चुका है जिसके अंदर मैं सबसे पहले ये मैसेज शो करना चाहता हूँ और उसके बाद यूजर जिस भी रिक्वेस्ट को असेस करना चाहता है, मतलब कि जिस भी राउट को असेस करना चाहता है, उस राउट को मैं यहाँ से रिटर्न कर दूंगा। तो यहाँ पर इस फाइल को मैंने सेव किया। अब देखिए जो ये मैंने middleware क्रिएट किया ये अपने आप नहीं चलेगा। इसको इंप्लीमेंट करने के लिए मैंने आपको तीन तरीके बताए। तो उसमें सबसे पहला है राउट middleware. तो देखिए उसके लिए मैं किसी एक राउट पे आता हूँ और देखिए सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे दो पेजेस हैं, रजिस्टर और लॉगिन। मैं आपको रजिस्टर पेज पे इसे इंप्लीमेंट करके दिखाता हूँ। तो आपको इसके लिए क्या करना है, लास्ट में जाकर यहाँ पे अपना मेथड यूज करना है जिसका नाम है middleware. ये देखिए इसको बेसिकली मैं नेक्स्ट लाइन में कर लेता हूँ और नेम को भी। ये देखिए अब इस middleware मेथड के अंदर आकर मुझे अपनी क्लास को यूज करना है जो अभी मैंने क्लास बनाई है जिसका नाम है वैलिड यूजर। ये देखिए अब इसके लिए ये क्लास मुझे सबसे पहले ऊपर भी इंक्लूड करनी है, तो सबसे पहले मैं यहीं से लिखना शुरू करता हूँ वैलिड यूजर। देखिए मैंने वैलिड लिखा, ये वैलिड यूजर नाम की क्लास आ चुकी है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और ये देखिए यहाँ पर ये हमारी middleware ऊपर इंक्लूड भी हो चुका है। अगर आपके केस में ऐसा नहीं हो रहा है तो आप इसे मैनुअली भी लिख सकते हैं। आपको पूरा पाथ देना है। उसके बाद यहाँ पर दो बार कॉलन लगा के लिखना है क्लास। ये देखिए यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। अब यूजर कभी भी इस पेज को अगर असेस करेगा तो सबसे पहले ये middleware रन होगा और उसके अंदर जो भी हमने मैसेज यहाँ पर इको किया है वो प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद ही इस पेज को असेस कर सकता है, मतलब कि इस मेथड को जो हमारी यूजर कंट्रोलर वाली फाइल के अंदर बना हुआ है। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और मैं यहाँ पर आया अपने प्रोजेक्ट में। अब देखिए मैं रजिस्टर वाले पेज पे जाता हूँ तो ये पेज तो ओपन हो चुका है, मगर यहाँ पर कोई मैसेज शो नहीं हो रहा है। लगता है हमने राउट में कुछ गड़बड़ की है। देखिए मैं यहाँ पर आया और यहाँ देखिए मैंने किस राउट को यूज किया जिसका नाम है रजिस्टर सेव। मतलब कि जब हम यूजर को रजिस्टर करेंगे तो मैं चाहता था जब ये यूजर रजिस्टर की फाइल ओपन हो, मतलब कि पेज ओपन हो, तभी ये middleware शो हो। तब मेरे को क्या करना है, यहाँ पर इसको यहाँ से कट कर लेता हूँ और जो हमारा ये ऊपर व्यू है यहाँ पर जाकर मुझे इसे पास करना है। ये देखिए तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया, मैं यहाँ पर आया फाइल को रिफ्रेश, और ये देखिए यहाँ पर ऊपर मैसेज आ चुका है। अब अगर मैं दोबारा से बैक में जाता हूं यहाँ पर देखिए कोई मैसेज शो नहीं हो रहा। अगर मैं लॉगिन वाले पेज पे जाता हूँ तो यहाँ पर भी देखिए कोई मैसेज शो नहीं हो रहा, क्योंकि मैंने जो middleware है उसको सिर्फ रजिस्टर व्यू वाली फाइल के ऊपर ही यहाँ पर लगाया। अगर मैं यही सेम middleware यहाँ से कॉपी करके अपने लॉगिन वाले पेज पे भी सेंड कर दूं, ये देखिए, तब ये middleware लॉगिन वाले पेज पे भी काम करने लगेगा। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया, मैं यहाँ पर आया अपने लॉगिन पेज पे और यहाँ पर फाइल को रिफ्रेश करता हूँ और ये देखिए यहाँ पर भी ये मैसेज ऊपर शो हो रहा है। अगर मैं बैक में जाता हूँ तो देखिए यहाँ पर शो नहीं हो रहा, क्योंकि मैंने इसे होम पेज पे इंप्लीमेंट नहीं किया है। मैंने सिर्फ रजिस्टर वाले पेज पे या फिर लॉगिन वाले पेज पे इसे इंप्लीमेंट किया है। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया होगा कि कैसे हम middleware को इंप्लीमेंट करते हैं अपने राउट के ऊपर। अब बेसिकली मुझे इस middleware को यहाँ पर इंप्लीमेंट नहीं करना है, तो इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ से भी हटा देता हूँ। मैं बेसिकली इसे अपने डैशबोर्ड वाले पेज पे लगाना चाहता हूँ, जो हमारा पेज जो है लॉगिन होने के बाद खुलता है। तो अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, नेम को मैं नीचे यहाँ पर एंटर कर देता हूँ और इसके बाद मैंने इसे यहाँ पर इंप्लीमेंट कर दिया। ये देखिए, तो अभी मैंने सिर्फ इसे डैशबोर्ड पे ही लगाया, ना कि उसके इनर वाले पेज पे। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पे आता हूँ अपने वैलिड यूजर वाली middleware पे। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं ये मैसेज तो शो करना ही चाहता हूँ, मगर इसके साथ मैं यहाँ पर एक कंडीशन भी चेक करना चाहता हूँ कि यूजर लॉगिन है कि नहीं। तो उसके लिए हमने पिछली वीडियो में मैंने अपनी कंट्रोलर फाइल के अंदर उसका कोड किया था। मैं एक बार आपको चेक कराता हूँ कि देखिए हमारी फाइल है यूजर कंट्रोलर। अब यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर अगर यूजर डैशबोर्ड वाले पेज को असेस करना चाहता है या फिर इनर वाले पेज को असेस करना चाहता है, तब हमने उस वीडियो में एक कंडीशन लगाई थी, अगर यूजर ऑथेंटिकेटेड है तभी वो डैशबोर्ड वाले पेज को व्यू कर सकता है या फिर इनर वाले पेज को व्यू कर सकता है। अगर वो ऑथेंटिकेटेड नहीं है तब ये ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट हो जाएगा लॉगिन वाले पेज पे। तब इस तरह से मैंने आपको बताया था कि हम अलग अलग पेजेस पे जाकर ये चेक लगा रहे थे, मगर अब मुझे इस तरह से चेक लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मैं एक ही middleware क्रिएट कर रहा हूँ और उसी को मैं अलग अलग राउट में बस पास कर दूंगा। तो ये बार बार मुझे इस तरह का कोड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, मैं इसी वाले इनर कोड को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। अब यहाँ पर इस कोड को ब्लॉक कर देता हूँ और यहाँ से इसे रिमूव कर देता हूँ। ये देखिए, अब यहाँ पर मैंने कोई भी चेक नहीं लगा रखा। बिल्कुल इसी तरह से मैं यहाँ पे भी करता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर भी यूजर डायरेक्टली इनर पेज को असेस कर सकता है, मगर उससे पहले इसे एक middleware से गुजरना होगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं एक कंडीशन लगाता हूँ। ये देखिए, मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि मुझे ऑथेंटिकेशन को चेक करना है। अब यहाँ देखिए एक एरर आ चुका है क्योंकि हमारी आउथ की फाइल यहाँ पर इंक्लूड नहीं हो रही है। तो यहाँ पर मैं राइट क्लिक करके यहाँ पर कर लेता हूँ इंपोर्ट क्लास।
यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं कि हमारी आउथ क्लास ऊपर इंक्लूड हो चुकी है। अगर आपके केस में नहीं हुई है तो आप इसे मैनुअली भी लिख सकते हैं। अब मैं चाहता हूं कि अगर यूजर यहाँ पर प्रॉपरली ऑथेंटिकेटेड है तब वो जिस भी पेज को असेस करना चाहता है उसे असेस कर पाए। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इस रिटर्न को यहाँ से कट करके यहाँ पर पास कर देता हूँ। ये देखिए अब ये मेरी कॉमन कंडीशन बन चुकी है और अगर यूजर ऑथेंटिकेशन को पास नहीं कर पाएगा तो वो ऑटोमेटिकली लॉगिन वाले पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएगा। तो देखिए मैं यहाँ पर फाइल को सेव किया। अब यूजर जब भी डैशबोर्ड वाले पेज को, जो हमारा ये डैशबोर्ड वाला पेज है, इसको असेस करने की अगर कोशिश करेगा तो उसके लिए उसको सबसे पहले इस middleware से गुजरना होगा। मतलब कि यहाँ पर उसे इस इस चेक को क्रॉस करना पड़ेगा। अगर वो प्रॉपर लॉगिन होगा तभी वो इस पेज को असेस कर सकता है जिसका नाम है डैशबोर्ड पेज। अभी मैंने इनर पेज पे नहीं लगाया इसे, तो इसको हम बाद में लगाएंगे। तो यहाँ पर मैं फाइल को सेव करता हूँ और देखिए मैं यहाँ पर आता हूँ अपने लॉगिन वाले पेज पे। अब मैं यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने लॉगिन कर रहा हूँ यहाँ पर और ये देखिए जैसे ही मैं इनर वाले पेज पे आया, मतलब कि डैशबोर्ड वाले पेज पे आया, तो यहाँ पर ऊपर आपको मैसेज भी दिख रहा है और इसने अपने आप से ही चेक कर लिया कि यूजर ऑथेंटिकेटेड है कि नहीं। अब देखिए अगर मैं इनर वाले पेज पे जाता हूँ तो वहां पर मैंने इस तरह की कोई भी middleware पास नहीं किया है, तो वहां पर इस तरह का कोई मैसेज शो नहीं होगा और ना वहां पर चेक होगा कि यूजर लॉगिन है कि नहीं। ये देखिए ये पेज डायरेक्टली ओपन हो चुका है, यहाँ पर यूजर का नेम भी दिख रहा है आपको, मगर यहाँ पर ऊपर कोई मैसेज शो नहीं हुआ क्योंकि वहां पर मैंने अपना middleware पास नहीं किया इस वाले राउट पे जिसका नाम है डैशबोर्ड और उसके अंदर इनर। अब बिल्कुल यही वाला middleware मैं यहाँ से कॉपी करके अपनी इनर वाली फाइल के अंदर भी पास कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं एंटर लगाता हूँ और यहाँ पर देखिए मैं इसको यहाँ पर भी पास कर देता हूँ। तो यहाँ पर भी मैंने इसको फाइल को सेव किया और मैं यहाँ अपने इनर पेज पे फाइल को रिफ्रेश करता हूँ और ये देखिए अब यहाँ पर भी मैसेज शो हो रहा है। बेसिकली हम इस तरह का कोई मैसेज शो नहीं करते हैं, ये जस्ट मैं आपको टेस्टिंग के लिए दिखा रहा हूँ। इस middleware के अंदर दो काम हो रहे हैं, एक तो मैसेज भी शो हो रहा है और यहाँ पर यह भी चेक हो रहा है कि यूजर लॉगिन है कि नहीं। अब देखिए मैं यहाँ से लॉग आउट कर जाता हूँ। अब मैं सीधा ही यहाँ पर लिखने की कोशिश करता हूँ डैशबोर्ड। अगर मैं इस वाले राउट को असेस करने की कोशिश करूंगा तो ये चेक करेगा कि यूजर लॉगिन है कि नहीं। तो यहाँ पर मैंने एंटर प्रेस किया और ये देखिए ये दोबारा से लॉगिन वाले पेज पे आ गया। अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ डैशबोर्ड स्लैश इनर तो देखिए इस पेज को भी ये असेस नहीं कर पाएगा। मैंने यहाँ पर एंटर प्रेस किया और ये देखिए ये दोबारा से लॉगिन वाले पेज पे आ गया। अब इस तरह मैं जितने भी राउट्स क्रिएट करना चाहता हूँ उसके बाद मैं यहाँ पर अपना एक middleware पास कर सकता हूँ। इसकी हेल्प से होगा क्या, ये ऑटोमेटिकली खुद ही चेक कर लेगा कि यूजर लॉगिन है कि नहीं। जैसे कि हम पिछली फाइल में कर रहे थे, हमने अलग अलग यहाँ पर मेथड्स के अंदर जाकर चेक किया था, तो वो वाला कोड हमारा काफी कम हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर अब हमें अलग अलग फाइल के लिए अलग अलग यहाँ पर चेक लगाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ हम अपने राउट के अंदर ही middleware को पास कर सकते हैं। अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, जिस तरह हमने यहाँ पर एक ही middleware को पास किया है, इसी तरह हम इसी राउट पे मल्टीपल middleware भी पास कर सकते हैं। तो देखिए मैं एक middleware और बना लेता हूँ। तो देखिए मैं ऊपर वाली कमांड को ही ले आता हूँ और यहाँ पर अपना नया middleware बना रहा हूँ, टेस्ट यूजर। ये देखिए मैं जस्ट इसको टेस्टिंग के लिए बना रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने एंटर प्रेस किया, ये हमारी फाइल बन चुकी है। ये देखिए middleware फोल्डर के अंदर हमारी एक फाइल और आ चुकी है, टेस्ट यूजर। अब यहाँ पर भी आकर हैंडल फंक्शन के अंदर मैं एक मैसेज दोबारा से प्रिंट कर देता हूँ, जैसे कि मैंने वैलिड यूजर में किया था। तो मैं इसी वाले कोड को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर पेस्ट करके यहाँ पे जस्ट मैसेज चेंज कर देता हूँ, टेस्ट यूजर middleware. यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। अब यहाँ पर अब ये दूसरा middleware है, इसको मैं अपने राउट के अंदर कैसे पास करूंगा। ये देखिए यहाँ पर एक middleware हमने पहले से लगा रखा है। अगर इसके साथ मैं दूसरा middleware पास करना चाहता हूँ तो उसके लिए पहले मुझे इस middleware के अंदर एक एरे बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं इसको कट करके एक एरे बना लेता हूँ और इसके अंदर इसे पेस्ट करके यहाँ पर कोमा लगा के अपने दूसरे middleware का नाम दूंगा, जिसका नाम है टेस्ट यूजर। ये देखिए मैं टेस्ट यूजर लिखा, यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और आप ऊपर देख सकते हैं कि टेस्ट यूजर नाम का middleware भी इंक्लूड हो चुका है। अगर आपकी इस तरह से फाइल इंक्लूड नहीं हो रही है तो आप इसे पहले इंक्लूड कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर जाकर मैं लिखता हूँ, दो बार कॉलन लगाकर मैं लिखता हूँ क्लास। ये देखिए तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। बिल्कुल इसी तरह से मैं इसको कॉपी करके अपने दूसरे इनर वाले पेज के राउट के लिए भी यहाँ पर इसे पेस्ट कर लेता हूँ। ये देखिए अब अगर इन दोनों पेजेस को अगर मुझे कभी भी चेक करना है तो ये दोनों middleware से यहाँ पर हमारा राउट यहाँ पर चेक होगा। उसके बाद ही हम इस वाले मेथड को असेस कर सकते हैं, जिसका नाम है डैशबोर्ड पेज और इनर पेज। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया, मैं यहाँ पर आया फाइल को रिफ्रेश और यहाँ पर दोबारा से लॉगिन करता हूँ। और ये देखिए अब यहाँ पर ऊपर अलग से मैसेज आ रहा है जो वैलिड यूजर वाली फाइल है, और ये मैसेज आ रहा है टेस्ट यूजर वाली फाइल से। मैं अंदर वाली फाइल में भी जाता हूँ, ये देखिए यहाँ पर भी दोनों अलग-अलग middleware की फाइल का मैसेज आ रहा है। तब इस तरह से हम यहाँ पर मल्टीपल कंडीशंस भी लगा सकते हैं। अभी मैंने टेस्ट यूजर वाली फाइल के अंदर कोई कंडीशन नहीं लगाई है, जस्ट यहाँ पर एक मैसेज ही शो किया है। अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए जैसे हमारी ये फाइल है वैलिड यूजर, जो एक middleware की फाइल है, और इसके अंदर हमारे को एक बना बनाया फंक्शन भी मिलता है जिसका नाम है यहाँ पर हैंडल।
बिल्कुल इसी तरह से हम एक फंक्शन खुद से भी बना सकते हैं जिसका नाम होता है टर्मिनेट। देखिए उसका मतलब होता है जब भी हमारी इस फाइल का एंड होगा, जब ये कंडीशन वगैरह चेक हो जाएगी और ये रिस्पॉन्स का काम भी कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद अगर आपको कुछ करना है तब टर्मिनेट मेथड के अंदर जाकर आप अपना काम बता सकते हैं कि आप क्या करना चाहते हैं। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पर आता हूँ, बिल्कुल इसी तरह से मैं ये फंक्शन बनाऊंगा तो मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पर फंक्शन का नाम रहेगा टर्मिनेट, इसके अंदर भी रिक्वेस्ट आएगी और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर क्लोजर नहीं होगा, यहाँ पर होगा रिस्पॉन्स। और उसके लिए मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ रिस्पॉन्स नाम से, और यहाँ पर लिख देता हूँ वॉइड। देखिए जो ये वॉइड है ये इस फंक्शन की रिटर्न डाटा टाइप है, मतलब कि ये फंक्शन कुछ भी रिटर्न नहीं करने वाला, तभी मैंने लिखा यहाँ पर वॉइड। अब इसके अंदर आकर भी मैं एक मैसेज प्रिंट कर देता हूँ, तो बिल्कुल इसी तरह से मैं मैसेज ऊपर से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ we are now terminating valid user, और इसका कलर भी चेंज कर देता हूँ टेक्स्ट डेंजर। और जो मैंने दूसरी वाली फाइल के अंदर मैसेज लिखा था यहाँ पर भी क्लास चेंज कर देता हूँ टेक्स्ट सक्सेस। ये मैं इसलिए कर रहा हूं ताकि आपको पता लग जाए तीन अलग अलग मैसेज हैं। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और मैं यहाँ पर आया फाइल को रिफ्रेश, और ये देखिए देखिए सबसे पहले हमारा ये वैलिड यूजर नाम का middleware चला, जिसने पहले चेक किया कि यूजर लॉगिन है कि नहीं। उसके बाद हमारा दूसरा middleware चला जो है टेस्ट यूजर। उसके बाद जो रिस्पॉन्स था उसने सारा डाटा हमारे को यहाँ पे शो कर दिया। और लास्ट में जब हमने यूजर की रिक्वेस्ट को यहाँ पर कंप्लीट कर दिया, उसके बाद देखिए टर्मिनेट नाम का मेथड भी चल चुका है जिसका नाम था टर्मिनेट। तो उसके अंदर अगर हम कोई काम करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो जस्ट अभी मैंने यहाँ पर एक मैसेज ही शो किया, तो अभी के लिए जो ये मैंने मैसेज शो किया है इसको मैं यहाँ पर कमेंट कर देता हूँ। ये जस्ट मैं आपको समझाना चाहता था कि टर्मिनेट नाम का भी एक मेथड होता है, जब यूजर की रिक्वेस्ट कंप्लीट हो जाती है तब ये मेथड चलता है। अब इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, देखिए अभी तक जो हम ये यहाँ पर ये middleware का नाम पास कर रहे थे, अगर आप इसी तरह से क्लास को नेम को यूज करना चाहते हैं ऐसा भी कर सकते हैं। कई बार क्या होता है हमारी क्लासेस के नाम बहुत बड़े बड़े होते हैं तो उसका नाम हम छोटा करके भी यहाँ पर रख सकते हैं। तो उसके लिए हमारे को यहाँ पे एक फीचर यूज करना होता है middleware अलायस, जिसके लिए हम यहाँ पर app.php file के अंदर जाकर उसका रीनेम करते हैं। मतलब कि जैसे हमारी ये वाली क्लास है वैलिड यूजर, इसका रीनेम करना चाहते हैं तो हम कैसे करेंगे मैं उसको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर आपको दिखेगा एक बूटस्ट्रैप नाम का फोल्डर, ये देखिए इसके अंदर आपको एक फाइल मिलेगी जिसका नाम है app.php। मैं इसको क्लिक करता हूँ। देखिए इसके अंदर हम कुछ तरह का कोड कर सकते हैं। देखिए ये फाइल जो है ये laravel 11 के अंदर ही इंक्लूड हुई है। इससे पहले ये काम जो होता था ये अलग से एक फाइल के अंदर होता था जिसका नाम kernel.php, वो फाइल होती थी यहाँ पर ऐप फोल्डर के अंदर। अब वो फाइल यहाँ से रिमूव कर दी गई है और यहाँ पर बूटस्ट्रैप फोल्डर के अंदर एक नई फाइल बनाई गई है जिसका नाम है app.php।
अब इसी के अंदर ही जाकर जो ये मेथड होता है विद middleware, इसी के अंदर आप उसका काम कर सकते हैं। तो देखिए मेरे को यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पर एक वेरिएबल बना हुआ middleware जो एक क्लास का ऑब्जेक्ट है जिसका नाम है middleware, इसको मुझे अंदर यूज करना है। अब देखिए मैं अपनी क्लास का रीनेम करना चाहता हूँ, उसका एक छोटा नाम रखना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ अलाइस। ये अलाइस क्या है, ये एक मेथड है जिसके अंदर हम अपने अलग अलग राउट्स के नेम को छोटा कर सकते हैं या बड़ा कर सकते हैं या रीनेम कर सकते हैं। तो इसके अंदर मैं यहाँ पर एरे लूंगा अगर मुझे अलग अलग middleware के नाम को यहाँ पर चेंज करना है। अब देखिए मैं एक नया नाम ले लेता हूँ, जो मेरी क्लास है वैलिड यूजर, यहाँ पर मैं उसका नाम लिख लेता हूँ इस यूजर वैलिड। आप नेम जोन सा भी रखना चाहें वो रख सकते हैं, बस नेम में स्पेस नहीं होनी चाहिए। उसके बाद मैं यहाँ पर एरो ऑपरेटर लूंगा और यहाँ पर मुझे बताना है कि किस क्लास का मैं रीनेम करने वाला हूँ। तो हमारी क्लास का नाम है वैलिड यूजर। ये देखिए अगर मुझे मल्टीपल middleware के नेम चेंज करने तो जस्ट मैं यहाँ पर कोमा लगाकर अलग अलग लाइन में उसका न्यू नेम पहले दूंगा और उसके बाद उस क्लास का यहाँ पर नाम बताऊंगा। तो अभी के लिए सिर्फ मैं एक ही क्लास का यहाँ पर रीनेम कर रहा हूँ और जिस भी क्लास को आप यहाँ पे यूज कर रहे होंगे उसका नाम भी आपको ऊपर इंक्लूड करना है। तो जैसे मैंने उस पर क्लिक किया था तो ये नेम अपने आप आ चुका है। अगर आपके केस में नहीं आ रहा तो आप इसे पहले यहाँ पर यूज कीजिए। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। अब इस न्यू नेम को यूज कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ से मैंने इसे कॉपी कर लिया, मैं जाऊंगा अपनी राउट की फाइल में जहां पर मैं इसे यूज कर रहा हूँ और यहाँ पर जहां पर मैंने इसे यूज किया था वैलिड क्लास यूजर, मैं इस नेम को भी अभी भी यूज कर सकता हूँ। और यहाँ पर जाकर यहाँ पर मैं इन्वर्टेड कोट्स लूंगा और इसके अंदर इसका नेम को पास कर दूंगा। ये देखिए अब मैं इस तरह से इसका रीनेम वाला नेम भी यूज कर सकता हूँ। मैं बिल्कुल ऐसे यहाँ से कॉपी करके नीचे भी यूज करना चाहता हूँ अगर, वहां पर भी कर सकता हूँ। ये देखिए तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया, मैं यहाँ पर आया, फाइल को रिफ्रेश, और ये देखिए अभी भी हमारा ये valid user middleware properly work कर रहा है। मैं इनर वाले पेज में जाता हूँ और यहाँ पर भी देखिए ये प्रॉपर वर्क कर रहा है। अब इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, देखिए अभी मैं यहाँ पर अलग अलग राउट्स पे जाकर सेम middleware पास कर रहा हूँ। यहाँ पर भी सेम वही वाला middleware पास किया जो मैंने ऊपर वाली लाइन में पास कर रखा है। तो अगर मुझे इस कोड को भी अगर छोटा करना है तो यहाँ पर मैं राउट्स का एक ग्रुप बना सकता हूँ, उसके अंदर ये middleware पास कर सकता हूँ। वो मैं कैसे करूंगा मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ से इन दोनों लाइंस को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और अभी के लिए इनको कमेंट कर देता हूँ। अब यहाँ पर जाकर सबसे पहले मुझे क्या करना है, अपने एक नया middleware बनाना है। तो उसके लिए मैं लिखूंगा राउट। अब यहाँ पर कॉलन के बाद मेरे को यहाँ पर एक नई चीज लिखनी है जिसका नाम है middleware. ये देखिए अब मुझे इसका नाम पहले लिखना है और इसके बाद मैं यहाँ पर एरो ऑपरेटर लगा के यहाँ लिखूंगा ग्रुप। इसका मतलब है कि मैं अपने एक middleware राउट्स का एक ग्रुप बना रहा हूँ जिसके अंदर मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर एक मैं एक फंक्शन ले लेता हूँ।
और इसके अंदर जो मैंने ये पहले राउट्स बनाए थे वो इसके अंदर पास कर दूंगा। तो मैंने कॉपी कर रखे हैं ऑलरेडी, मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए, अब यहाँ पर जो ये मैं middleware पास कर रहा था, अब मुझे इस तरह से पास करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पर जाकर इसे पहले कट कर लेता हूँ, फिर इस लाइन को भी रिमूव कर देता हूँ। ये देखिए, और जो मैंने कट किया है उसको मैं यहाँ पर पास करूँगा। ये देखिए, अब देखिए मैंने एक राउट्स का एक ग्रुप बनाया जिसके ऊपर मैं दो अलग अलग middleware को मैंने यहाँ पे पास कर दिया। आप यहाँ पर सिंगल भी पास कर सकते हैं, जैसे मैंने दो लिए हैं, आप यहाँ पर तीन चार पाँच जितने लेना चाहें ले सकते हैं। अब इसके अंदर जितने भी राउट्स पास किए मैंने इस ग्रुप के अंदर, सब पे ये दोनों हमारे middleware से जो है इज वैलिड यूजर और टेस्ट यूजर नाम की जो क्लास है, ये दोनों का चेक अपने आप हो जाएगा। तो अब हमें बारी बारी अलग अलग राउट पे जाकर लिखने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। देखिए मैं यहाँ पर आया, फाइल को रिफ्रेश करता हूँ और ये देखिए अभी भी हमारे दोनों राउट्स प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। मैं यहाँ से इनर पेज में जाता हूँ और देखिए यहाँ पर इनर पेज के अंदर भी ये दोनों राउट्स काम कर रहे हैं। मैं लॉग आउट हो जाता हूँ तो देखिए यहाँ पर कोई भी हमारा राउट नहीं दिख रहा है, ना कि वैलिड यूजर और ना ही टेस्ट यूजर। ये देखिए मैं दोबारा से लॉग इन करता हूँ और ये देखिए यहाँ पर ये दोनों middleware काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमने देखा कि कैसे हम राउट का भी middleware का एक ग्रुप बना सकते हैं। अब देखिए जैसे मैंने यहाँ पर दोनों ही राउट्स पे ये दोनों वैलिडेशन का चेक लगा रखा है, जो दो अलग अलग middleware है। यहाँ पर हो सकता है कि दो राउट्स ना हो, यहाँ पर 20 राउट्स हों या 40-50 राउट्स हों, और किसी एक या दो या तीन चार राउट्स पे हम टेस्ट यूजर नाम का ये middleware पास नहीं करना चाहते। मतलब कि जो टेस्ट यूजर नाम के अंदर जो हमने कंडीशन लगा रखी है वो हम पर्टिकुलर किसी एक राउट पे इस ग्रुप के अंदर जाकर नहीं पास करना चाहते। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पर हमारे पास एक अलग से मेथड आता है विदाउट middleware, उसको हमें पास करना होगा। तो देखिए जैसे ये हमारा इनर वाला पेज है, मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर ये टेस्ट यूजर नाम का जो हमारा middleware है वो ना चले। तो उसके लिए मैं यहाँ पर लिखूंगा एरो ऑपरेटर और यहाँ पे हमें मेथड का नाम यूज करना है जिसका नाम है विदाउट middleware. ये देखिए, और इसके अंदर जाकर मुझे अपने middleware का नाम पास कर देना है जिसको मैं इस राउट पे नहीं लगाना चाहता। देखिए ऊपर मैंने दो लगाए हुए हैं, मगर अब अंदर जाकर मैं किसी एक राउट को नहीं इंप्लीमेंट करना चाहता। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पर अपनी स्क्वेयर ब्रेसेस लूंगा और अपने जैसे भी ये हमारी क्लास है middleware की, इसको मैं अंदर जाके पास कर देता हूँ। मैं यहाँ पर मल्टीपल middleware भी पास कर सकता हूँ जिसको मैं इंप्लीमेंट नहीं करना चाहता। मान लीजिए मैंने ऊपर पांच middleware को पास किया, मगर यहाँ पर जाकर मैं दो middleware को अगर पास करना चाहूँ वो भी कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। देखिए मैं यहाँ पर आया, ये मेरा डैशबोर्ड वाला पेज है। मैं फाइल को रिफ्रेश करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर ये दोनों middleware वर्क कर रहे हैं, मगर जब मैं अंदर जाऊंगा इनर पेज पे तो वहां पर हमारा टेस्ट यूजर नाम का middleware काम नहीं करेगा।
ये देखिए यहाँ पर सिर्फ एक ही middleware आ रहा है, वैलिड यूजर। अगर मैं बाहर जाता हूं वहां पर ये दोनों middleware आ रहे हैं। तो यहां पर आपको समझ में आया होगा कि विदाउट middleware मेथड का यूज करके हम किसी एक middleware को यहां पर हटा भी सकते हैं। इसको यूज करने का एक दूसरा तरीका भी होता है, वो भी मैं आपको बता देता हूं। उसके लिए मैं इसी वाले मेथड को कॉपी कर लेता हूं और यहां पर इसे पेस्ट करता हूं। अब यहां पर ये मैंने middleware लिखा हुआ है, यहां पर मैं अपना यही वाला मेथड यूज करूंगा जिसका नाम है विदाउट middleware. तो इसी को यहां से कॉपी करके यहां पे पास कर देता हूं। ये देखिए, अब इस पूरे ग्रुप के अंदर, मतलब कि मैं विदाउट middleware का भी एक ग्रुप बना रहा हूं, इसमें से मैं इसको हटा देता हूं और इसके अंदर मैं उन राउट्स को पास कर दूंगा जिस पर मैं ये वाला middleware नहीं लगाना चाहता। तो जैसे मैं इसको यहां से हटा देता हूं, सिर्फ इनर वाला जो हमारा ये middleware है इस पर नहीं लगाना चाहता, तो मुझे अब ये अलग से लाइन लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, तो इसके अंदर मैं मल्टीपल middleware पास कर सकता हूँ जिस पर मैं ये वाला टेस्ट यूजर नाम का अपना middleware को पास नहीं करना चाहता। तो ये भी एक तरीका है। तो अभी मैं इसको हटा देता हूँ। अब इसके बाद हम देखते हैं हमारा दूसरा तरीके का middleware जिसका नाम होता है Middleware Groups. अभी तक जो हम देख रहे थे वो थे राउट middleware. तो देखिए उसके लिए मुझे क्या करना है, उसके लिए सबसे पहले मुझे ओपन करनी है अपनी app dot P H P file जो हमारी बूटस्ट्रैप फोल्डर के अंदर होती है। अब इस फाइल के अंदर जाकर मैं अपने middleware का एक ग्रुप बनाऊंगा। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, हमारे को सबसे पहले जाना है इस मेथड के अंदर जिसका नाम है विद middleware. इसी के अंदर हम अपना काम कर सकते हैं Middleware Groups का। तो सबसे पहले मैं एक ग्रुप बना लेता हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर यूज करूंगा middleware हमारी क्लास को। उसके बाद यहाँ पर एक मैं एक मेथड यूज करने वाला हूँ जिसका नाम है अपेंड टू ग्रुप। ये देखिए, अब इसके अंदर दो पैरामीटर्स आते हैं। सबसे पहले हमारे ग्रुप का नाम आता है जो हम रखना चाहते हैं, उसके बाद हम एक एरे के अंदर मल्टीपल middleware पास करते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर एक नाम ले लेता हूँ जैसे ओके यूजर। मैं ये जस्ट नेम जो है टेस्टिंग के लिए ले रहा हूँ, आप इसका रीनेम जो सा भी रखना चाहें वो रख सकते हैं। अब इसके अंदर आकर मैं अपनी दो क्लासेस को यूज करने वाला हूं। एक तो हमारी ये वाली क्लास है जिसका नाम है वैलिड यूजर, और इसी के साथ मैं अपनी दूसरी क्लास को भी यूज कर लेता हूं जिसका नाम मैंने रखा था टेस्ट यूजर। ये देखिए मैं यहां पर क्लिक करता हूं क्लास, तो यहां पर मैंने फाइल को सेव किया। अब देखिए जो ये टेस्ट यूजर नाम की क्लास है इसको भी आपको ऊपर इंक्लूड करना है। मैंने जब उस पर क्लिक किया था तो ये फाइल भी ऊपर इंक्लूड हो चुकी है। अगर आपके केस में नहीं हो रही है तो आप इसे ऊपर ऐसे मैनुअली भी लिख सकते हैं। अब देखिए ये मैंने एक ग्रुप बना लिया है। यहाँ पर अभी मैंने सिर्फ दो ही middleware पास किए हैं, यहाँ पर आप जितने भी चाहे middleware उनको पास कर सकते हैं। तो अब जस्ट मेरे को ये नाम को ही यूज करना है अपने राउट में, ना कि इन अलग अलग middleware को। तो देखिए मैं इसका नाम यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और अपनी राउट वाली फाइल के अंदर आता हूँ। अब यहाँ पर जाकर देखिए सबसे पहले मैं ये अलग अलग middleware के नाम लिख रहा था, अब मुझे इस तरह से नाम लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो मैं यहाँ से इसे हटा देता हूँ और यहाँ पर जस्ट कोट्स के अंदर मुझे अपने middleware ग्रुप का नाम पास कर देना है। तो हमारे ग्रुप का नाम है यहाँ पर ओके यूजर। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। अब देखिए इसके अंदर मेरे दो राउट्स आ रहे हैं। दूसरे वाले राउट के अंदर मैंने विदाउट middleware भी यूज यहाँ पे कर रखा है। यहाँ पर मैं फाइल को सेव करता हूँ।
और मैं यहाँ पर आता हूँ, फाइल को रिफ्रेश, और ये देखिए अभी भी हमारे दोनों राउट्स वर्क कर रहे हैं। जब मैं इनर वाले पेज में जाऊंगा तो वहां पर हमारा सिर्फ एक ही राउट काम करेगा, वैलिड यूजर। ये देखिए यहाँ पर सिर्फ एक ही middleware काम कर रहा है, वैलिड यूजर। मैं वापस डैशबोर्ड वाले पेज पे आता हूँ, ये देखिए तो यहाँ पर आपने देखा कि कैसे हमने इस फाइल के अंदर आकर अपना एक middleware का ग्रुप बना लिया, उसका नेम रख दिया और इसके अंदर अपने मल्टीपल middleware को भी पास कर दिया। अब ये पूरे के पूरे जितना भी हमने ग्रुप बनाया, बस हमारे को सिर्फ ये एक नेम ही पास करना है अपने राउट में, और वहां पर ये सारे जितने भी middleware हैं इन सब का चेक उस राउट पे लग जाएगा जिसको भी हमने उस ग्रुप के अंदर पास किया होगा। यहाँ पर ये जरूरी नहीं है कि यहाँ पर हम इसे ग्रुप में ही लगाएंगे। इस तरह से मैं अगर इस middleware को मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, अगर मैं पर्टिकुलर किसी एक राउट पे लगाना चाहता हूँ, जैसे मान लीजिए लॉगिन वाले पे, तो इस तरह भी मैं इसे पास कर सकता हूँ अपने ग्रुप को। तो इस पर्टिकुलर राउट पे दो अलग अलग कंडीशन पास हो जाएंगी। तो अभी के लिए मैं इसे कंट्रोल जेड कर लेता हूँ। ये देखिए, अब इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, देखिए जो ये हमने मेथड यूज किया है अपेंड टू ग्रुप, बिल्कुल ऐसा एक दूसरा मेथड भी आता है जिसको हम कहते हैं प्रिपेंड टू ग्रुप। ये दोनों सेम ही काम करते हैं। आप इन दोनों में से कोई भी यहाँ पर नेम यूज कर सकते हैं। तो मैं उसको भी करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर लिखता हूँ मैं प्रीपेंड टू ग्रुप। ये देखिए इसके अंदर भी पहला पैरामीटर ग्रुप का नाम होता है, उसके बाद यहाँ पर हमारे middleware के नाम आ जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और मैं यहाँ पर आया, फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए अभी भी हमारे दोनों middleware प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं इस पेज पे। मैं इनर पेज पे आता हूँ और यहाँ पे हमारा सिंगल middleware काम कर रहा है जिसका नाम है वैलिड यूजर। अब इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, देखिए जो हमने यहाँ पर ये middleware को यूज करने के दो अलग अलग तरीके देखे हैं। यहाँ पे हमने ग्रुप बनाया और ऊपर सिंगल राउट पे भी हम ये इंप्लीमेंट कर रहे थे। अब इसके अंदर हम क्या करना चाहते हैं, हम इस middleware से कोई वैल्यू भी भेजना चाहते हैं, पर्टिकुलर एक वैल्यू। तो देखिए उसको हम कैसे भेजेंगे। मैं इस वाले ग्रुप को भी कमेंट कर देता हूँ और जो मैंने ऊपर ये दो राउट्स बनाए इनको यहाँ पर अनकमेंट कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास एक इज यूजर वैलिड नाम का भी हमारे पास यहाँ पे एक राउट है। अब मैं इसके साथ इसके अंदर एक वैल्यू भी भेजना चाहता हूँ। वैल्यू मतलब एक रोल। मैं चाहता हूँ कि इन दोनों राउट्स को यूजर तभी असेस कर पाए अगर वो लॉगिन भी है और साथ में वो एडमिन भी है, मतलब कि उसका जो रोल है वो एडमिन भी है। तो जैसे कि मैंने आपको दिखाया था कि हमने डाटाबेस के अंदर एक कॉलम लिया हुआ है रोल नाम से, जिसके अंदर हमने दो रोल भी डिफाइन किए हैं, एडमिन और रीडर। तो मैं चाहता हूं सिर्फ एडमिन ही इन दोनों पेजेस को देख पाए। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा, यहाँ पर मैं कॉलन लगाकर अपने रोल का नाम पास कर दूंगा। ये वही रोल होना चाहिए जो आपने अपने डाटाबेस में सेव किया हुआ है। तो यहाँ पर मैंने लिखा एडमिन। बिल्कुल इसी तरह से मैं यहाँ पर भी पास कर देता हूँ।
एडमिन। अब देखिए जो ये एडमिन वाला रोल है इसको हम चेक कैसे करेंगे। तो यहाँ पर इस फाइल को तो मैं सेव कर देता हूँ और आता हूँ अपनी मेन फाइल के अंदर जिसका नाम है वैलिड यूजर। अब देखिए अगर मुझे रोल को चेक करना है तो मुझे इस हैंडल के अंदर जहां पर ये दो पैरामीटर्स आते हैं रिक्वेस्ट और नेक्स्ट, यहाँ पर अपना एक तीसरा पैरामीटर भी लेना है जो यूजर की वैल्यू को सेट कर सकेगा, मतलब कि रोल को। तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक स्ट्रिंग डाटा टाइप का वेरिएबल ले लेता हूँ जिसका नाम मैं रख रहा हूँ रोल। आप जोन सा भी नाम रखना चाहें वो रख सकते हैं। मैं रोल इसलिए रख रहा हूँ ताकि मुझे आसानी से याद रहे कि इसके अंदर यूजर अपना रोल सेंड करेगा जो मैं आगे चेक करने वाला हूँ। अभी देखिए यूजर जोन सा भी यहाँ पर रोल सेंड कर रहा है, मैं उसको सबसे पहले आपको यहाँ पर प्रिंट करके दिखाता हूँ। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, पूरे इसी वाले मैसेज को यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर जस्ट मैसेज चेंज कर दूंगा जो भी डायनामिक वैल्यू आ रही है इसके अंदर, रोल के अंदर। देखिए मैंने यहाँ पर कॉन्कैटिनेशन का यूज करके यहाँ पर लिख देता हूँ रोल। ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। अब जोन सा भी यूजर रोल सेंड करेगा तो वो रोल भी हमें यहाँ पर दिखेगा। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। अभी मैंने यहाँ पर चेक नहीं किया कि यूजर एडमिन है कि नहीं, जस्ट मैं अभी आपको यहाँ पर प्रिंट करके दिखा रहा हूँ कि जो भी हमने यहाँ पर अपने राउट से वैल्यू भेजी है उसको हम देख कैसे सकते हैं। तो उसको देखने का तरीका है ये, पहले हम उसके लिए पैरामीटर लेंगे और उसके बाद मैं इसको यहाँ पर प्रिंट करके दिखा रहा हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर आया, फाइल को रिफ्रेश करता हूँ और ये देखिए यहाँ पर लिखा आ गया एडमिन। मैं इनर पेज के अंदर जाता हूँ और ये देखिए यहाँ पर भी लिखा आ गया एडमिन। तो यूजर ने जोन सा भी पैरामीटर में रोल भेजा है वो यहाँ पर हम चेक कर पा रहे हैं। अब हमें इसी वाले रोल को अपने डाटाबेस से भी चेक करना है जब यूजर लॉगिन करेगा। देखिए yahoo baba जो है वो एडमिन है, मगर जो सलमान है वो सिर्फ रीडर है। तो मैं दोनों से आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो देखिए उसके लिए मुझे क्या करना है, मैं यहाँ पर पहले तो चेक कर रहा हूँ कि यूजर प्रॉपर ऑथेंटिकेटेड यूजर है कि नहीं। उसके साथ ही मैं यहाँ पर चेक करना चाहता हूँ कि उसका रोल एडमिन है कि नहीं। तो देखिए उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पर मुझे एक कंडीशन और पास करनी है, तो यहाँ पर मैं एंड ऑपरेटर का यूज करता हूँ और यहाँ पर लिखूंगा आउथ, और आउथ के बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा यूजर। देखिए जो ये यूजर का इनबिल्ट मेथड है, इसका मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, इसके अंदर यूजर की सारी इंफॉर्मेशन आ जाती है जो आपके डाटाबेस में सेव है। तो उसके अंदर मैं यहाँ पर किस कॉलम को चेक करना चाहता हूँ जिसका नाम है रोल। ये रोल नाम का कॉलम बना हुआ हमारे डाटाबेस टेबल के अंदर, यूजर्स वाले टेबल के अंदर। उसके अंदर जोन सी भी वैल्यू आई है मैं उसको मैच करना चाहता हूँ जो यूजर ने वैल्यू यहाँ से भेजी है। तो यूजर ने जो वैल्यू भेजी है वो रोल नाम के वेरिएबल के अंदर आ रही है। तो देखिए मैं इसको यहाँ पर चेक कर लेता हूँ। ये देखिए ये हमारे डाटाबेस के कॉलम में की वैल्यू है और ये हमारे यूजर की वैल्यू है जो हमने राउट से भेजी है। अगर ये दोनों वैल्यूज मैच कर जाती हैं, मतलब कि यूजर एडमिन भी है और वो प्रॉपर लॉगिन भी उसका मैच कर रहा है, यूजर नेम पासवर्ड, तभी वो इस पेज को असेस कर सकता है जिसकी भी यूजर रिक्वेस्ट कर रहा है। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और मैं यहाँ पर आया अपने ब्राउजर में, यहाँ पर सबसे पहले लॉग आउट कर जाता हूँ।
और देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको yahoo baba से लॉगिन करके दिखाता हूँ, जिसका रोल ऑलरेडी एडमिन है। मैंने यहाँ पर लॉगिन किया और ये देखिए अब ये लॉगिन हो चुका है। मैं अंदर वाले पेज में जाता हूँ, ये भी प्रॉपर चल रहा है। मैं यहाँ से लॉग आउट हो जाता हूँ। अब इसके बाद मैं आपको दूसरे लॉगिन से यहाँ पर लॉगिन करके दिखाता हूँ, जो है सलमान। बेसिकली वो जो यूजर है उसका रोल रीडर है, ना कि एडमिन। तो ये वाला जो यूजर है ये लॉगिन नहीं कर पाएगा। तो उसके लिए मैं देखिए मैं यहाँ पर आता हूँ, ये देखिए यहाँ पर वो लॉगिन नहीं कर पा रहा, वो दोबारा से रिडायरेक्ट हो रहा है लॉगिन वाले पेज पे। देखिए मैं दोबारा लॉगिन करके दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ से लॉगिन किया और वो लॉगिन नहीं हो पा रहा है। और अगर मैं चाहता हूँ कि यूजर जो है अगर वो रीडर है सिर्फ तभी लॉगिन कर पाए, तो मैं यहाँ पर राउट पे जाके चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे लिख देता हूँ रीडर। मैं यही वाला रीडर वैल्यू यहाँ पर भी डाल देता हूँ। ये देखिए अब यहाँ पे क्या होगा, यूजर यहाँ से हमारे को वैल्यू मिलेगी रीडर, यहाँ पर प्रिंट भी हो जाएगा रीडर। अब हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं कि यूजर प्रॉपर ऑथेंटिकेटेड भी हो, उसका यूजर नेम पासवर्ड भी मैच कर रहा हो, और यहाँ पर डाटाबेस में उसकी वैल्यू होनी चाहिए रीडर। अगर वो यूजर रीडर होगा, यहाँ पर हम जब चेक करेंगे अगर वो रीडर ही है तभी वो लॉगिन कर सकता है, अगर वो एडमिन है तब लॉगिन नहीं कर पाएगा। तो देखिए मैं यहाँ पर आया, अब दोबारा से यहाँ लिखता हूँ, ये देखिए अब मैं यहाँ पर लॉगिन करता हूँ और ये देखिए अब यूजर ये लॉगिन कर पा रहा है सलमान, जबकि ये रीडर है, क्योंकि अब मैंने चेक लगा हुआ अगर यूजर रीडर है तभी वो यहाँ पर इस पेज को असेस कर सकता है। तो देखिए यहाँ पर प्रिंट भी हो गया रीडर। मैं इनर वाले पेज में जाता हूँ और ये देखिए यहाँ पर भी आ गया रीडर। मैं लॉग आउट कर जाता हूँ। ये देखिए तो इस तरह से मैं यहाँ पर दो चेक लगा रहा हूँ कि यूजर जो है वो यहाँ पर लॉगिन भी होना चाहिए और रीडर भी होना चाहिए। यहाँ पर मैं एक चीज और भी बताना चाहता हूँ। देखिए जैसे मैंने यहाँ पर यूजर का रोल डिफाइन किया है, यहाँ पर हो सकता है चार पांच रोल हो, तो मैं पर्टिकुलर जैसे दो रोल्स को यहाँ पर इस पेज का एक्सेस देना चाहता हूँ वो भी दे सकता हूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा, जैसे अभी तो हमारे पास सिर्फ दो ही रोल्स हैं, एडमिन और रीडर, तो उस केस के लिए मैं यहाँ पर ऐसे लिख सकता हूँ रीडर कोमा एडमिन। अब इसका मतलब है कि इस डैशबोर्ड वाले पेज को दो ही यूजर्स देख सकते हैं, एक तो वो प्रॉपर वैलिड ऑथेंटिकेटेड यूजर होने चाहिए, साथ में उनका रोल रीडर या एडमिन होना चाहिए, तभी वो इस पेज को असेस कर सकते हैं। तो ये भी एक तरीका होता है मल्टीपल रोल पास करने का। अब इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, देखिए जैसे अभी हम यहाँ पर खुद के यहाँ पर middleware बना रहे हैं और उसको यहाँ पर मैंने पास किया है। यहाँ पर हमारे को लारावेल जो है अपना इनबिल्ट middleware भी देता है, जो एक स्पेसिफिक काम कर सकता है। कुछ मल्टीपल मिडलवेयर्स आते हैं जो लारावेल ने खुद से बना रखे हैं, मैं उसको भी आपको यूज करके दिखाता हूँ। देखिए मैं इन दोनों को यहाँ से भी कॉपी कर लेता हूँ और इसको कमेंट करके मैं यहाँ पर पेस्ट करता हूँ। अब देखिए जैसे अभी मैं यहाँ पर एक middleware खुद के बनाए हुए पास कर रहा था, इसको मैं हटा देता हूँ। ये देखिए अब यहाँ पर लारावल का खुद का भी एक बना बनाया middleware आता है जिसका नाम है आउथ। ये देखिए यही मैं कॉपी करके यहाँ पे भी पास कर देता हूँ। ये देखिए अब ये जो आउथ नाम का middleware है लारावल का, ये क्या काम करता है, ये अपने आप से ही चेक कर लेगा कि यूजर लॉगिन है कि नहीं। हमें खुद से इस तरह से लंबा सा चेक लगाने की कोई जरूरत नहीं है, जैसे कि मैं यहां पर कर रहा था, इफ यूजर चेक है तभी वो इस पेज को देख पाए जिसकी उसने रिक्वेस्ट की है। यहाँ पर जो ये हमारा आउथ नाम का बना बनाया middleware है, ये अपने आप से ही चेक कर लेता है, मगर ये ये चेक नहीं करेगा कि यूजर एडमिन है कि नहीं या रीडर है कि नहीं। उसके लिए हमें अलग से अपना एक राउट तो क्रिएट करना पड़ेगा। वो सब भी अभी मैं आपको करके दिखाता हूँ। पहले मैं आपको इतना ही चेक कराता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया, मैं यहाँ पर आया, इसको लॉगिन करता हूँ। मैंने यहाँ लॉगिन किया और ये देखिए अब मैं यहाँ पर लॉगिन हो चुका हूँ, अंदर वाले पेज पे भी आ चुका हूँ। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि वो middleware वाले जो मैसेज पहले शो हो रहे थे अब वो शो नहीं हो रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि अब उन middleware को मैंने यहाँ पर पास ही नहीं किया अपने राउट में। यहाँ पर जो लारावल का अपने आप बना हुआ राउट है जिसका नाम है आउथ, वो ही यूज हो रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अलावा भी बहुत सारे बने बनाए राउट्स आते हैं लारावल के। उसके लिए आपको यहाँ पर लारावल की वेबसाइट पर जाना है और उसके अंदर डॉक्यूमेंटेशन के अंदर जैसे ही आप यहाँ पर लेफ्ट साइड में देखेंगे द बेसिक्स नाम का एक टॉपिक है, उसके अंदर आपको एक लिंक मिलेगा middleware, जिसके अंदर middleware की सारी बात की गई है। यहीं पर आपको सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे जो मैंने अभी आपको पढ़ाए भी हैं, जैसे global middleware, route middleware, group middleware, alias middleware, अभी सॉर्टिंग भी मैं अभी आपको कराने वाला हूँ। यहीं पर मैं आपको दिखाता हूँ, आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, ये देखिए यहाँ पर आपको एक middleware का नाम दिखेगा जिसका हेडिंग है यहाँ पर middleware अलाइस, जो अभी मैंने आपको अलाइस नाम का एक middleware कराया भी था, जहाँ पे आप किसी भी अपनी middleware क्लास का एक शॉर्ट नेम रख सकते हैं। तो इसी के अंदर आपको यहाँ पर मल्टीपल लारावल के खुद के राउट्स मिल जाएंगे यहाँ पर, जैसे कि अभी मैंने आपको चेक कराया है आउथ। ये देखिए ये क्लास बनी हुई है इस मिडल वाले फोल्डर के अंदर, एल्यूमिनेट के अंदर, आप यहाँ पे जाके चेक भी कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह से और भी यहाँ पर middleware है, जैसे auth basic, auth session, auth header, caching headers, can guest. अगर आप गेस्ट को चेक करना चाहते हैं तो इसको भी यूज कर सकते हैं, या इसके अलावा और भी अलग-अलग यहाँ पर middleware है। ये middleware की जो लिस्ट है ये लारावल खुद से ही आपको बना के देता है, इनको भी आप यूज कर सकते हैं। अब इसके साथ जैसे मैंने ये आउथ तो लगा दिए यहाँ पर, अब मैं इसके साथ ये भी चेक करना चाहता हूँ कि यूजर एडमिन ही होना चाहिए। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा, देखिए जो ये मेरा वैलिड यूजर नाम का कंडीशन मैंने लगा रखी है, मैं यहाँ पर अब ये आउथ चेक को लगाऊंगा नहीं, मैं इसको हटा दूंगा। मैं इसके लिए क्या करता हूँ, पहले मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, इसको कमेंट कर देता हूँ।
और यहाँ पर आकर मैं इस कंडीशन को हटा देता हूँ, क्योंकि ये हम लारावल की खुद की कंडीशन से चेक कर रहे हैं जो आउथ नाम की क्लास है। बस मैं यहाँ पर चेक करूंगा कि यूजर का जो रोल है वो सिर्फ एडमिन होना चाहिए। तो उसके लिए मैं यहाँ पर इस फाइल को सेव कर देता हूँ और यहाँ पर आकर जहां पर मैंने आउथ पास किया है वहीं पर मैं इस तरह की कंडीशन लगा दूंगा। ये देखिए, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एडमिन। यहाँ पर मैंने इसी वाले कोड को कॉपी किया। ये देखिए, इनर पेज पे भी मैंने ये दो कंडीशन लगा दी है। एक तो वो प्रॉपर ऑथेंटिकेटेड होना चाहिए और साथ में ही वो वैलिड यूजर भी होना चाहिए। अब वैलिड यूजर के अंदर सिर्फ एक ही कंडीशन है कि यूजर सिर्फ एडमिन होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और मैं यहाँ पर आया, इसको पहले लॉग आउट कर जाता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको सलमान से लॉगिन करके दिखाता हूँ, क्योंकि उसका जो रोल है वो सिर्फ रीडर है। ये देखिए, जैसे मैंने लॉगिन पे क्लिक किया वो दोबारा से लॉगिन वाले पेज पे आ गया। इसका मतलब हमारी दोनों वैलिडेशन चेक हो रही हैं। अब मैं यहाँ पर yahoo baba से लॉगिन करके दिखाता हूँ। ये देखिए, अब ये प्रॉपर लॉगिन भी हो चुका है। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पर हमारा वैलिड यूजर के अंदर जो मैंने दो मैसेज दिखा रखे हैं वो भी दो यहाँ पर दोनों शो हो रहे हैं। मैं इनर पेज पे जाता हूँ और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि दोनों मैसेज मेरे शो हो रहे हैं। अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि अभी जो हमने ये लॉगिन बना रखा है ये सिर्फ एडमिन पे वर्क कर रहा है। मैं चाहता हूँ कि यूजर जब भी लॉगिन करे तो वो चेक करे क्या यूजर एडमिन है कि रीडर। अगर वो एडमिन है तब तो वो इन दोनों पेजेस को देख ले, अगर वो रीडर है तब मुझे उसे किसी दूसरे पेज पर लेकर जाना है। तो वो हम कैसे करेंगे वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो उसके लिए मैं अपनी इसी फाइल फाइल के अंदर आता हूँ जिसका नाम है वैलिड रोल। अब देखिए यहाँ पर रोल तो चेक हो रहा है और यूजर ने जो रोल भेजा है वो है यहाँ पर एडमिन। अगर वो एडमिन से मैच कर जाता है तब वो उसी पेज पे चला जाए जिसकी वो रिक्वेस्ट कर रहा है। मगर यहाँ पर मैं एक कंडीशन और लगा देता हूँ, अगर वो रीडर है तब यहाँ पर क्या करना है। तो उसके लिए मैं इसी कोड को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, पूरे कोड को, और यहाँ पर जाकर पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैं लगा देता हूँ एल्स if, ये देखिए, और यहाँ पर मैं चेक करवाने वाला हूँ एक दूसरी वैल्यू से जिसका नाम है रीडर। ये देखिए, अगर यूजर का जो डाटाबेस में रोल है अगर वो रीडर है तब मैं उसको दूसरे पेज पे ले जाऊंगा, ना कि उसके रिक्वेस्टेड पेज पे। तब मैं उसको किस पेज पे लेके जाने वाला हूँ उसको मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। यहाँ पे मैं फंक्शन यूज करूंगा रीडायरेक्ट राउट, और राउट के अंदर मैं यहाँ पर पास कर देता हूँ एक दूसरा पेज यूजर। देखिए अब ये यूजर नाम का जो मैंने राउट है ये पहले से क्रिएट करके नहीं रखा हुआ है और ना ही इससे रिलेटेड कोई ब्लेड की फाइल बनाई है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक ब्लेड की फाइल बना लेता हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर आया और अपने रिसोर्सेज फोल्डर के अंदर, व्यूज फोल्डर के अंदर यहाँ पर राइट क्लिक करके एक फाइल बना लेता हूँ, user dot blade dot P H P. ये देखिए अब इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, दूसरी फाइल से ही कॉपी कर लेता हूँ एक कोड। ये देखिए पूरा कोड मैं यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ।
और अपनी यूज़र फाइल के अंदर आके इसे पेस्ट कर देता हूँ। अब जहाँ पर ये सारा मैंने लॉगिन का कोड लिखा हुआ है, इस सबको मैं हटा देता हूँ। ये नीचे से एरर मैसेज भी मैं यहाँ से हटा देता हूँ। अब जो ये मेरी कार्ड बॉडी है, इसके अंदर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हेलो रीडर, ये देखिए, और यहाँ पर भी लिख देता हूँ रीडर्स पेज, ये देखिए। अब इस पेज को असेस करने के लिए मुझे अपना एक राउट भी क्रिएट करना पड़ेगा, तो उसके लिए मैं अपनी फाइल के अंदर जाता हूँ और यहाँ पर टॉप पे जैसे मैंने ये होम पेज के लिए राउट बना रखा है, बिल्कुल इसी को मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर लिखता हूँ यूज़र और यहाँ पे रिटर्न कर दूंगा यूज़र की फाइल, जो यूज़र की ब्लेड फाइल है, और इसको एक नेम भी दे देता हूँ यूज़र। ये देखिए, तो एक बार मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। देखिए अब हमारी यहाँ पर कंडीशन चेक होगी, अगर यूज़र एडमिन है, क्योंकि हमने वहां पर राउट के अंदर पास कर रखा है यहाँ पर इन दोनों पेजेस को, सच डैशबोर्ड और डैशबोर्ड के अंदर इनर, अगर वो यूज़र एडमिन है तभी इन दोनों पेजेस को देख पाएगा। और अगर वो इन दोनों पेजेस को असेस करने की अगर कोशिश करता है और वो है रीडर, तो वो रीडायरेक्ट हो जाएगा इस वाले पेज पे जिसका नाम है यूज़र। और अगर इन दोनों में से भी कुछ नहीं है वो, मतलब कि अगर उसका लॉगिन भी मैच नहीं करता वो, तो दोबारा से वो लॉगिन वाले पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। मैं सबसे पहले आकर यहाँ पर लॉग आउट हो जाता हूँ। अब यहाँ पर सबसे पहले मैं सलमान से लॉगिन करके दिखाता हूँ, क्योंकि वो है रीडर। ये देखिए यहाँ पर रीडर्स वाला पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पे मैसेज भी आ रहा है हेलो रीडर। ऊपर भी आप देख सकते हैं यूआरएल में यहाँ पे आ गया यूजर। अब मैंने यहाँ पर लॉगआउट का कोई बटन नहीं बनाया, तो मैं लॉगआउट का बटन भी बना लेता हूँ। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर डैशबोर्ड वाले पेज पे यहाँ पर लॉगआउट का ये लिंक बनाया, इसी को मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और अपने यूज़र वाली फाइल के अंदर आकर ये देखिए यहाँ पर इसे पेस्ट कर दिया। मैं यहाँ पर आया फाइल को रिफ्रेश और ये देखिए लॉगआउट का बटन भी आ गया। अब मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो देखिए दोबारा से लॉगिन वाले पेज पे आ गया। अब मैं यहाँ पर लॉगिन करता हूँ एडमिन से और ये देखिए मैं सीधा से डैशबोर्ड वाले पेज पे आ चुका हूँ। मैं अंदर वाला पेज भी असेस कर सकता हूँ क्योंकि मैं यूजर जो हूँ वो एडमिन यूजर हूँ। तो आपने देखा कि किस तरह हमने यहाँ पर एक कंडीशन लगाई है। यहाँ पर मैं ये भी चेक कर रहा हूँ कि यूजर ऑथेंटिकेटेड भी होना चाहिए और इस वाली फाइल के अंदर आकर मैं ये चेक कर रहा हूँ कि यूजर का रोल क्या है। अगर वो एडमिन है तो वो रिक्वेस्टेड पेज पे चला जाए, अगर वो एडमिन नहीं है तो वो रीडायरेक्ट हो जाए यूजर वाले पेज पे। अब इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि हमारे जो तीसरे तरीके का middleware है जिसका नाम है Global Middleware, उसको कैसे यूज करना है। देखिए उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा, अपनी इस फाइल के अंदर जाऊंगा जो बूटस्ट्रैप फोल्डर के अंदर होती है app dot P H P file. अब इसी के अंदर जाकर मैं अपने middleware को इंप्लीमेंट करना चाहता हूँ सारे राउट्स पे। तो देखिए उसको मैं कैसे करूंगा, मैं जो ये पहले बना रहा था इनको मैं बंद कर देता हूँ तो देखिए मेरे को इसी वाले मेथड के अंदर जाना है विद middleware के अंदर, और यहाँ पर जाकर सबसे पहले अपना वेरिएबल लेना है middleware, और इसका एक मेथड यूज करना है अपेंड। अपेंड के अंदर बेसिकली हमारे को एक ही वैल्यू देनी होती है और जो वैल्यू होती है वो होती है हमारे middleware का नाम। तो जैसे हमारा एक middleware है जिसका नाम है टेस्ट यूजर, मैं सिर्फ उसी को यूज करना चाहता हूँ। और लास्ट में जाकर यहाँ पर सेमीकॉलन लगा देता हूँ। ये देखिए, अब देखिए हमने जितने भी राउट्स बना रखे हैं सब पर ये middleware जिसका नाम है टेस्ट यूजर, ये अपने आप से ही इंप्लीमेंट हो जाएगा। हमें किसी राउट को जाकर ये बताने की जरूरत नहीं है कि आप पर कौन सा middleware पास कर रहा हूँ। तो जितने भी मैंने अभी middleware पे यहाँ पर ये लगाए थे राउट्स पे middleware, इन सबको मैं हटा देता हूँ। तो अभी मैं इसको कॉपी करता हूँ और ये जो मैंने middleware लगा रखे हैं इनको मैं हटा देता हूँ। ये देखिए अब हमारे यहाँ पर मल्टीपल middleware है। एक है यहाँ पर welcome का, एक है यूजर का, रजिस्टर का, लॉगिन, डैशबोर्ड और डैशबोर्ड के अंदर भी इनर। इन सब पर मैंने यहाँ पर कोई भी middleware नहीं लगाया, मगर जो Global Middleware है वो यहाँ पर सभी राउट्स पे अपने आप वर्क करने लगेगा। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया, तो देखिए मैं यहाँ पर आया, मैं लॉग आउट करता हूँ और ये देखिए यहाँ पर जैसे मैं लॉगिन पेज पे आया तो यहाँ पर ये टेस्ट यूजर नाम का middleware अपने आप काम कर रहा है। मैं बैक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर भी ये काम कर रहा है। मैं रजिस्टर वाले पेज पे जाता हूँ तो देखिए यहाँ पर भी ये काम कर रहा है। ये अपने आप ही इंप्लीमेंट होता जा रहा है। मैं बैक करता हूँ, मैं लॉगिन करता हूँ और ये देखिए जब मैं इनर वाले पेज में आया तो यहाँ पर भी ये middleware अपने आप से ही काम कर रहा है। मैं अंदर वाले पेज में जाता हूँ और देखिए यहाँ पर भी ये काम कर रहा है। तो यहाँ पे आपको क्लियर हो रहा होगा कि कैसे हमारा जो Global Middleware है वो ऑटोमेटिकली खुद ही सारे राउट्स पे काम करने लग जाता है। तो इस तरह का middleware बेसिकली कम ही यूज होते हैं। इनका यूज हम लॉग इन्फॉर्मेशन सेव करने के लिए करते हैं कि हम ये देखना चाहते हैं कि यूजर ने हमारी वेबसाइट का कौन-कौन सा पेज अगर विजिट किया, ये हम देखना चाहते हैं, या लॉग इन करने के बाद वो किस किस पेज पे गया ये भी हम चेक करना चाहते हैं। तब हम इस तरह का middleware को यूज करते हैं जिसका नाम है Global Middleware. तो जैसे कि अभी हमने इस तरह से middleware को बनाया, Global Middleware को। Global Middleware को बनाने का एक दूसरा तरीका भी होता है, उसके अंदर हम यहाँ पर मल्टीपल middleware को पास कर सकते हैं। तो उसके लिए मुझे क्या करना है, मैं यहाँ पर अपेंड नहीं लिखूंगा, यहाँ पर लिखूंगा यूज और इसके अंदर आकर यहाँ पर ले लूंगा एक एरे, क्योंकि मैं यहाँ पर मल्टीपल middleware पास करने वाला हूँ। अब इसी के अंदर मैं कोमा लगाकर अपने दूसरे middleware का नाम भी यहाँ पर पास कर सकता हूँ, जैसे इसका नाम है वैलिड यूजर।
ये देखिए कुछ इस तरह से। तो अब क्या होगा, जितने भी मैं पेज अगर ओपन करूं तो वहां पर ये दोनों middleware चेक होने लग जाएंगे। तो इस तरह का भी यूज करने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि ये लॉगिन वाले पेज पर भी चेक करेगा कि यूजर लॉगिन है कि नहीं, और रजिस्टर वाले पेज पर भी यही चेक करेगा कि यूजर लॉगिन है कि नहीं। मगर अगर फ्यूचर में अगर आपको किसी प्रोजेक्ट पे मल्टीपल middleware यूज करने हैं और वो भी ग्लोबली, तब आप यूज मेथड का यूज करेंगे। तो अभी के लिए मैं इसको कमेंट कर देता हूँ। यहाँ पर मैं फाइल को सेव करता हूँ। अब इसके बाद मैं कुछ फीचर्स आपको दिखाने वाला हूँ जो लारावेल की ही वेबसाइट पे दिखाने वाला हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर जाता हूँ, बैक करता हूँ, यहाँ पर द बेसिक्स और यहाँ पर middleware. तो देखिए मैं यहाँ पर आ गया लारावेल की वेबसाइट पे। अब यहाँ पर एक फीचर आपको दिखेगा सॉर्टिंग middleware. ये देखिए, देखिए एक्चुअल में होता क्या है, जब हम किसी भी राउट पे मल्टीपल मिडलवेयर्स लगाते हैं वो सभी कंडीशंस एक बारी में ही चेक होने लग जाती हैं। मगर मैं चाहता हूं कि वो एक सीक्वेंस से हो, तो उसके लिए मुझे क्या करना है, मुझे अपनी इसी वाली फाइल के अंदर जाना है जिसका नाम है बूटस्ट्रैप के अंदर app dot P H P file, और इसी वाले मेथड के अंदर विद middleware के अंदर, और वहां पर मुझे middleware का एक मेथड यूज करना है जिसका नाम है प्रायोरिटी। उसके अंदर एरे बनाकर मैं जैसे ही middleware को जिस सीक्वेंस में यहाँ पर डालूंगा, देखिए जैसे यहाँ पर बहुत सारे middleware के नाम यहाँ पर डाले हैं, तो ये middleware जो है ये बिल्कुल उसी सीक्वेंस में चलेंगे। पहले ये वाला middleware चलेगा, फिर उसके बाद ये वाला middleware, उसके बाद थर्ड टाइम में ये वाला middleware, इसी सीक्वेंस में सारे middleware चलेंगे। अगर ये आप प्रायोरिटी नहीं रखते तो वो middleware एक ही बारी में सारे चेक होने लग जाते हैं। तो इस फीचर को भी आप यूज कर सकते हैं। मैं इसका प्रैक्टिकल तो नहीं करके दिखा रहा हूँ। और इसके बाद मैं यहाँ पर एक फीचर आपको और दिखाने वाला हूँ। ये देखिए, manually managing Laravel default middleware group. अब इसके अंदर बताया हुआ है कि अगर आप अपने मिडलवेयर्स को अलग-अलग करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, मतलब कि वेब के लिए अलग और एपीआई के लिए अलग। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हम दो तरीके के middleware बनाते हैं, एक वेब के लिए और एक एपीआई के लिए। तो देखिए वेब के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर अपनी वेरिएबल का यूज करना है middleware, और उसके अंदर ग्रुप बनाना है और यहाँ पर लिखना है वेब, और वेब के अंदर आप जितने भी middleware पास कर देंगे एरे में, ये सिर्फ वेब के लिए काम करेंगे, ना कि एपीआई के लिए। और एपीआई वाले अलग से आप बना सकते हैं जितने भी middleware बनाना चाहते हैं। ये सिर्फ middleware तभी काम करेंगे अगर आप एपीआई से किसी यूआरएल को असेस करने की कोशिश करते हैं। ये सब हम आगे आने वाली वीडियोस में देखेंगे, जहां पर मैं आपको डिटेल में एपीआई कराने वाला हूं। तो ये था हमारा इस वीडियो का tutorial. अगर आप खुद से भी पढ़ना चाहते हैं तो इस पेज को असेस कर सकते हैं जिसका नाम है middleware. ये सारे एग्जाम्पल्स इसी पेज से लिए गए हैं। मैंने सिर्फ एक ही तरीके का एग्जाम्पल आपको समझाया ऑथेंटिकेशन से रिलेटेड। अगर आप middleware में कुछ और काम करना चाहते हैं जो पर्टिकुलर किसी आप राउट पे इंप्लीमेंट करना चाहते हैं कोई कोड, वो आप इसे middleware के अंदर पास करके कर सकते हैं।
होप सो आपको ये हमारा वीडियो tutorial अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.